हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा क्योंकि आज के टाइम में हम सभी जो जेएफएम का सीज़न होता है या जनवरी, फरवरी, मार्च, तो ईयर एंड में हम सब टैक्स की प्लानिंग करते हैं और ऐसा कोई ऑप्शन ढूंढते हैं जिसमें हमारा होराइजन कम हो, टाइम पीरियड कम हो, यानी कि ज़्यादा समय के लिए पीरियड हमारा अमाउंट जो है वो ब्लॉक ना हो और हमें मिले बेहतरीन रिटर्न और टैक्स बेनिफिट का हम पूरा लाभ उठा पाएँ। तो आज हम चर्चा करेंगे ऐसी ही एक म्युचुअल फंड की स्कीम के बारे में जिसने दिया है बेहतरीन रिटर्न और इसमें है काफ़ी कम, सबसे कम लॉक इन पीरियड, यानी कि मात्र तीन साल का लॉक इन पीरियड। तो वीडियो से अंत तक जुड़े रहिएगा क्योंकि हम जानेंगे कंप्लीट फाइनेंशियल प्लानिंग की किस तरह से आप इस स्कीम में निवेश कर सकते हैं, क्या-क्या आप ऑप्शंस रख सकते हैं और कितना रिटर्न आपको इससे मिल सकता है। तो इस स्कीम का नाम है quant E L S S tax saver fund.
तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के फाइनेंशियल अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने नियर एंड डियर वन से शेयर करना ना भूलें। तो वीडियो शुरू करने से पहले ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि हम किसी भी तरह से बाई या ये किसी भी तरह से बाई या सेल रिकमेंडेशन किसी भी फंड के लिए, किसी भी स्टॉक के लिए नहीं है। ये वीडियो एक सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से है ताकि आपको आपके पर्सनल फाइनेंसेस में हेल्प मिले।
तो इस स्कीम का, इस स्कीम की नैव जो है वो 385.92 के आसपास चल रही है। रिटर्न इसका काफ़ी शानदार है सिंस इंसेप्शन इसने, यानी कि जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है तब से इसने 22.85% का रिटर्न दिया है। अगर हम एफडी में निवेश करते हैं या फिर हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस जैसे कि इंश्योरेंस या गोल्ड में या फिर प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं तो हमें मैक्सिमम सात, आठ, नौ, दस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न कहीं पर भी नहीं मिलता है। लेकिन म्युचुअल फंड्स में हमारा टैक्स भी बचता है, हमारी वेल्थ भी क्रिएट होती है और हमें मिलता है शानदार रिटर्न। तो अगर ओवरऑल आप ट्रेंड देखें तो ये कैटेगरी एवरेज ने अंडर को आउट परफॉर्म किया है स्कीम ने। कॉन्टिन्यूसली आप देखें तो ये स्कीम काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस दे रही है, कॉन्टिन्यूसली अप ट्रेंड में है, छोटी मोटी उतार चढ़ाव के अलावा काफ़ी अच्छा इस फंड ने परफॉर्म किया है। अगर इसके बारे में ब्रीफ में बात करें तो ए यू एम साइज है इसका seven hundred, seven thousand two hundred thirty eight crore rupee. Expense ratio काफ़ी कम है, point seven six percent. Expense ratio देखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितना ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो होता है उतना ही रिटर्न कम हो जाता है। को-, कोशिश करें जिन स्कीम्स का एक्सपेंस रेशियो पॉइंट्स में हो, वन से कम हो, उन्हीं में आप निवेश करें। लॉक इन पीरियड थ्री इयर्स का रहेगा क्योंकि ये एक टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट है। ऑलमोस्ट ग्यारह साल पुराना ये फंड है, अ, 2013 में ये फंड स्टार्ट हुआ था। इसका बेंचमार्क निफ्टी 500 है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप 500 की एसआईपी से शुरू कर सकते हैं या फिर आप लमसम पाँच सौ रुपये से भी इस स्कीम में निवेश शुरू कर सकते हैं। अगर आप एसआईपी स्टार्ट करते हैं इस स्कीम में तो हर इकाई जो होगी आपकी एसआईपी की वो अगले तीन साल के लिए लॉक हो जाएगी। अगर आप लमसम इन्वेस्ट करते हैं कोई भी अमाउंट तो वो सिर्फ तीन साल के लिए ब्लॉक होगा। जैसे अगर जनवरी में आपने कोई भी एसआईपी अमाउंट डिडक्ट हुई, वो अगले तीन साल के बाद जनवरी में मैच्योर होगी, फरवरी वाले फरवरी में मैच्योर होगी। तो इस तरह से निवेश होता है किसी भी टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट में। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ही आप निवेश करें। इस स्कीम में short term capital gain tax आप नहीं बना पाएंगे क्योंकि हम कभी भी वन ईयर के बिफोर इससे रिडीम नहीं कर सकते। वन ईयर के बाद हम तब भी रिडीम करेंगे, यानी कि तीन साल के बाद हम तब भी रिडीम करेंगे इस स्कीम से। तो टेन परसेंट का इस पे टैक्स लगेगा, long term capital gain tax, वो भी तभी लगेगा अगर टोटल रिटर्न वन लाख के अबव होता है। तो अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इस स्कीम का वन मंथ का रिटर्न सेवन परसेंट है, थ्री मंथ्स का रिटर्न ट्वेंटी टू परसेंट के आसपास है, सिक्स मंथ्स का थर्टी थ्री परसेंट है, काफ़ी शानदार रिटर्न है। वन ईयर का fifty four point nine percent है, थ्री इयर्स का thirty four point seven one percent है और फाइव ईयर्स का thirty five point three three percent है। तो काफ़ी शानदार इसका रिटर्न है ओवरऑल। और जैसे कि ये इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है तो 99.6% ये स्कीम इक्विटी में निवेश करती है। उसमें लार्ज कैप में 67 के आसपास परसेंट के आसपास, मिड कैप में 23.15 के आसपास, स्मॉल कैप में 9.25 के आसपास। और जो टॉप सेक्टर्स हैं मेजरली ये एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट करती है, फाइनेंशियल सेक्टर में, मेटल एंड माइनिंग और हेल्थ केयर। तो आज की डेट में ये जो सेक्टर हैं ये बूमिंग सेक्टर्स हैं, मेजर इन्वेस्टमेंट्स इन्हीं सेक्टर्स में आ रही है और इनके शेयर्स काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं। टॉप होल्डिंग है इसकी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की परफॉर्मेंस दिन ब दिन काफ़ी अच्छी रही है, अदानी पावर में, अरबिंदो फार्मा में और हिंडाल्को में। अगर इस स्कीम की बात करें तो हर तीन साल में अपने निवेशकों का पैसा डबल कर देती है, क्योंकि इसका 54% के आसपास का एक साल का रिटर्न रहा है। तो म्युचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स काफ़ी सेफ इन्वेस्टमेंट्स होते और कंपैरेटिवली इनमें प्रोफेशनल फंड मैनेजमेंट होती है, हमें खुद से मैनेज नहीं करना पड़ता कोई भी इन्वेस्टमेंट को और ट्रैकिंग नहीं करनी पड़ती। और इस स्कीम के फंड मैनेजर हैं मिस्टर अंकित ए पांडे और मिस्टर वसव सहगल। आइए जानते हैं कि इसमें आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स किस तरह से प्लान कर सकते हैं। ये एक रिटर्न कैलकुलेटर है। इस रिटर्न कैलकुलेटर के हेल्प से हम जानेंगे कि अगर आप मात्र दस हज़ार की एसआईपी इस स्कीम में अगले तीन साल के लिए करते हैं, क्योंकि टैक्स सेविंग, क्योंकि मिनिमम लॉक इन पीरियड तीन साल का है, तो तीन साल के लिए या दस साल के लिए आप जितने भी टाइम के लिए करते हैं आप उससे टैक्स बेनिफिट, टैक्स का लाभ उठा सकते हैं और आपकी, आपको मिलता है bumper return. Almost three years में ये स्कीम इस स्कीम में निवेशकों का पैसा डबल हुआ है। ऑल्दो पास्ट परफॉर्मेंस कभी भी फ्यूचर परफॉर्मेंस की गारंटी नहीं होती, बट ओवरऑल ट्रेंड से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भविष्य में ये पर्टिकुलर स्कीम कैसा परफॉर्म कर सकती है, क्योंकि आज की डेट में जो टॉप परफॉर्मिंग सेक्टर्स हैं और जो टॉप परफॉर्मिंग स्टॉक्स हैं वो इस पर्टिकुलर फंड के पोर्टफोलियो में हैं, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर मात्र दस हज़ार की एसआईपी आप इस स्कीम में तीन साल के लिए लगाते हैं तो टोटल आपकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगी 3.6 लैक्स और 2.15 लैक्स का प्रॉफिट होगा, यानी कि 5.75 लैक्स का आप टोटल इससे आपकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट रहेगी और 59% का आप इससे टोटल रिटर्न बना सकते हैं। ये एब्सोल्यूट रिटर्न रहेगा। वहीं अगर आप बैंक में रखते हैं, एफडी में रखते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट अमाउंट को, तो 4 लाख के आसपास रहेगा, जिसमें से 3.6 लैक्स आपकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगी, सिर्फ चालीस हज़ार ही आपको रिटर्न आएगा इस पर। गोल्ड में 4.17 लैक्स और कैटेगरी एवरेज में जो बाकी स्कीम्स हैं इसी कैटेगरी में जो सेम परफॉर्म कर रही हैं तो उसमें आप 4.98 यानी कि ऑलमोस्ट 5 लाख के आसपास का रिटर्न इस पर्टिकुलर कैटेगरी से म्युचुअल फंड से बना सकते हैं। वहीं अगर आप लमसम में इसमें 1 लाख रुपी लगाते हैं या फिर 1.5 लाख जो हमारी इन्वेस्टमेंट वैल्यू होती है, तो मिनिमम अगर आप 3 इयर्स के लिए भी इसमें निवेश करते हैं तो 1.55 लैक्स के ऊपर आपको 2.24 लैक्स का प्रॉफिट होगा और 3.79 लैक्स आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट रहेगी और 144.45% का आपको इस पे रिटर्न मिलेगा। बैंक की एफडी आपको 1.9 लैक्स का ही इस पर रिटर्न बनाकर देगी। गोल्ड में भी ऑलमोस्ट मोर और लेस सेम ही रहेगा, कैटेगरी एवरेज में 2.6 लैक्स का। और तो ओवरऑल आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी इस फंड की परफॉर्मेंस है। तो, तो टैक्स प्लानिंग के लिए ये एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है।
Thanks for watching our video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। For more updates please press the bell icon. So let's get started with multi cap wealth.